चलिए यार आते हैं यहाँ पे, बहुत ही बढ़िया। क्या हो गया उनको, सब ठीक है? छोड़ो, चलो आ जाओ। यस आ जाओ, पढ़ा लिखा करेंगे यार, फोकस करो अच्छे से। ये एक ऐसा रेगुलेशन है जो हमने बहुत रिसेंटली पढ़ा है पूरा का पूरा, तो वैसे इस रेगुलेशन की एक्सप्रेसली revision की कोई आवश्यकता नहीं है, लेकिन कभी-कभी हमें क्या लगता है कि हमें एक गंदी आदत हो जाती है कि पूरा रेगुलेशन का 15-20 मिनट आधे घंटे का समअप होगा ना सर, तो ऐसा अच्छा लगेगा। तो ये आदत जब आपको लग जाती है, फिर जिस चैप्टर का ऐसी समरी नहीं मिलती तो आपको अजीब अजीब सा लगने लगता है। तो वो अजीब अजीब सा आपको ना लगे इसलिए रिवाइज करा के दे रहा हूं मैं, अदरवाइज की कोई आवश्यकता थी नहीं। हमने अभी अभी पढ़ा है, एकदम नया रेगुलेशन है और एकदम ऑलरेडी समअप किया हुआ रेगुलेशन है। फोकस करते हैं इसके अंदर क्या है, SEBI share based employee benefit and sweat equity regulation 2021। पुराने दो रेगुलेशन हुआ करते थे, share based employee benefit regulation अलग, sweat equity regulation अलग। इन दोनों को मिक्स करके एक रेगुलेशन लेकर आ गए हमारे सामने SEBI, SEBI share based employee benefit and sweat equity regulation 2021। इसके अंदर हमने क्या पढ़ा, इस चैप्टर को दो पार्ट में डिवाइड किया है। Part A talks about share based employee benefit, जिसके अंदर इस बेरैक का चैप्टर 1 2 3 है, और part B talks about sweat equity share. Sweat equity share बहुत छोटा सा पार्ट है, प्यारा सा पार्ट है, एंड में देखेंगे। पहले पूरे फोकस के साथ कंप्लीट करते हैं शेयर बेस्ड एम्प्लॉय बेनिफिट के पार्ट को। ये जो इसके ऊपर का पूरा है, ये पूरा यही था कि पहले दोनों अलग थे, फिर एक हो गए, पहले दोनों अलग थे, फिर ये एक हो गए, पहले दोनों अलग थे, फिर एक हो गए। यही तीन चार बार इन्होंने यहाँ पे लिखा है कि SEBI ने इनको क्या कर दिया, इस दोनों रेगुलेशन को एक कर दिया है, मर्ज कर दिया है। यहां से हमारा चैप्टर एक्चुअली शुरू होता है एप्लीकेबिलिटी, कि ये रेगुलेशन जो है पूरा SEBI share based employee benefit and sweat equity regulation 2021, ये किन पे अप्लाई होता है। जब आपने अगर पुराने रेगुलेशन में पांच चीजें लिखी होती थी कि ये अप्लाई करता है जब ये सिर्फ share based employee benefit regulation हुआ करता था, बट जब इन्होंने मिक्स किया तो पांच की जगह छह कर दिया, एक और पॉइंट ले लिया sweat equity share. So it applies on employee stock option scheme ESOPs, employee stock purchase scheme ESPS, SAR stock appreciation rights, and general employee benefit scheme, retirement benefit scheme. So last is sweat equity share. So this regulation is applicable on six schemes: ESOP, ESPS, SAR, general employee benefit scheme, retirement benefit scheme, and the last one is what? Sweat equity shares. Life is easy. सबसे पहली चीज आती है कंपनीज कवर्ड। आखिर इस रेगुलेशन में कौन-कौन सी कंपनीज कवर होती है? The provision of these regulation shall apply to any company whose shares are listed on recognized stock exchange and who seeks to issue sweat equity shares और हैज अ स्कीम। तो सबसे पहले कहते हैं कि रेगुलेशन किस पे अप्लाई करेगी? हर लिस्टेड कंपनी जिसने sweat equity share इशू किया है उस पे तो अप्लाई करेगी, बिकॉज रेगुलेशन का नाम ही क्या है? SEBI share based employee benefit and sweat equity shares regulation 2021। तो sweat equity शेयर्स इशू किए तो अप्लाई होगी। तो पहली चीज बोली, अगर कोई भी लिस्टेड कंपनी जिसने sweat equity शेयर्स अप्लाई किए उस पे ये रेगुलेशन अप्लाई होगी। ये हो गया part B of the regulation. Part A किस पे अप्लाई होगी? एक ऐसी company which has some scheme for the benefit of employee. अब हम बात कर रहे हैं शेयर बेस्ड एम्प्लॉय बेनिफिट की। Share based employee benefit regulation किस पे अप्लाई होगी? Share based employee benefit. A company which has a scheme for the benefit of employees, Share based employee benefit, employee के बेनिफिट के लिए, लेकिन एम्प्लॉय का बेनिफिट भी कैसा होना चाहिए? Share based. A company which has a scheme for the benefit of employee directly indirectly, which involves dealing, subscribing, purchasing of securities of the company directly indirectly. तो ऐसी scheme which is for the benefit of employee which involves dealing, subscribing, dealing, subscribing, purchasing securities of the company. And last point, which satisfied at least one of the three conditions. Either it is set up by company or any of the group company, or it is funded guaranteed by any of the company or the group company, or it is managed controlled by any of the company or group company. ये अगर कंडीशन कंप्लाई कर देते हैं तो ये रेगुलेशन अप्लाई होता है। अरे नहीं, आपको समझ ही नहीं रहा है, इधर आओ, क्या पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूं? SEBI share based employee benefit and sweat equity regulation 2021 किस पे अप्लाई होता है? इन्होंने पहला बोला या तो कोई लिस्टेड कंपनी जिसने sweat equity share अप्लाई कर दिए उन पे अप्लाई होगा, या फिर कोई भी ऐसी लिस्टेड कंपनी जहां पे कोई स्कीम है। स्कीम में क्या होना चाहिए? पहला for the benefit of employee, plus it should include, it should involve subscribing, buying, dealing of security directly or indirectly, plus the scheme should be set up by company or the group company, managed, controlled by company or the group company, funded, guaranteed by company or the group company. ऐसी कंपनी के ऊपर ये रेगुलेशन अप्लाई होगी। बहुत बढ़िया। इसके बाद में इंपॉर्टेंट डेफिनेशन में सिर्फ एक ही डेफिनेशन पढ़ेंगे of the definition of employee, कि कौन-कौन से एम्प्लॉइज को इस पार्ट ए के अंदर हम कवर करते हैं। अब मैं स्पेसिफिकली बात कर रहा हूं शेयर बेस्ड एम्प्लॉय बेनिफिट के लिए, ठीक है। कौन-कौन सी एम्प्लॉय, कौन कौन से व्यक्ति को एम्प्लॉय बोलेंगे? Employee except in relation to sweat equity share. मैंने क्या कहा, मैं किस पे बात कर रहा हूं? Share based employee benefit, part A of this regulation पे बात कर रहा हूं। Means an employee working in India और आउटसाइड इंडिया। एक एम्प्लॉय भले ही एक्सक्लूसिवली भारत में काम कर रहा है, भारत के बाहर वो व्यक्ति एम्प्लॉय होगा, ठीक है। तो मतलब भारत के बाहर के लोग भी एम्प्लॉय होंगे, हम भारत के बाहर के लोगों को भी ईसॉप्स दे सकते हैं, जी हाँ। दूसरा, डायरेक्टर ऑफ द कंपनी भी एम्प्लॉय होंगे, लेकिन यहां पर भले वो होल टाइम डायरेक्टर हो या नहीं, वो एम्प्लॉय होंगे, including a non executive director. तो हमारे डायरेक्टर्स एम्प्लॉय हैं, whole time director, part time director employee हैं, even non executive director employee हैं, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर एम्प्लॉय हैं, but who is not a promoter और a member of the promoter group. लेकिन एक ऐसा व्यक्ति जो कि डायरेक्टर भी है और प्रमोटर ग्रुप में भी है, उस व्यक्ति को डायरेक्टर नहीं माना जाएगा, and not an and excluding an independent director. तो हम पढ़ रहे हैं डायरेक्टर में से कौन-कौन एम्प्लॉय की डेफिनेशन में आते हैं। तो whole time director, part time director employee की डेफिनेशन में आते हैं, एग्जीक्यूटिव, नॉन एग्जीक्यूटिव एम्प्लॉय की डेफिनेशन में आते हैं, लेकिन इंडिपेंडेंट नहीं आते। और वो डायरेक्टर्स जो कि प्रमोटर से रिलेटेड हैं वो लोग भी यहां पर नहीं आते। Are we clear? Third point आता है एम्प्लॉय हमारी कंपनी के, होल्डिंग कंपनी के, सब्सिडरी कंपनी के, हमारी होल्डिंग सब्सिडरी एसोसिएट कंपनी के अगर कोई एम्प्लॉय है तो वो भी कवर होंगे, लेकिन ऐसा एम्प्लॉय कवर नहीं होगा वो belongs to promoter, promoter group, या फिर एक ऐसा डायरेक्टर जो खुद या अपने रिलेटिव से मिला के कितना 10% of the outstanding shares hold करता है। अच्छे से पढ़ेंगे एम्प्लॉय की डेफिनेशन, अच्छे से क्विक revision चल रहा है। एम्प्लॉय की डेफिनेशन के अंदर सबसे पहले हमने पढ़ा any person is even working in India outside India employee है हमारा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Director whole time, part time, executive, non executive सब एम्प्लॉय है, लेकिन इंडिपेंडेंट डायरेक्टर एम्प्लॉय नहीं है, डायरेक्टर हु इज प्रमोटर और रिलेटेड टू प्रमोटर ग्रुप वो एम्प्लॉय नहीं है, वो डायरेक्टर नहीं है। वंडरफुल। फिर एम्प्लॉय हमारी holding company, subsidiary company, associate company, इन सबके जो एम्प्लॉयज है वो भी हमारे एम्प्लॉय माने जाएँगे। लेकिन ऐसा एम्प्लॉय जो कि प्रमोटर प्रमोटर ग्रुप से रिलेटेड है वो एम्प्लॉय नहीं है, और ऐसा एम्प्लॉय जो, ऐसा डायरेक्टर जो अपने रिलेटिव या लोगों के साथ मिलकर कितना ten percent of company shares hold करता है वो व्यक्ति भी एम्प्लॉय नहीं होगा। तो ये हो गई एम्प्लॉय की डेफिनेशन, बहुत ही खास। इसके बाद में इस चैप्टर का मेन पार्ट आ जाता है, यस ये वाला, ये पढ़ने में एक स्टूडेंट को सबसे ज्यादा परेशानी होती है, implementation of the scheme through the trust. समझना, इसकी समरी पॉइंट्स बना रखे, इससे पढ़ना है हमें। जब ये स्कीम, अब हम थोड़ा सा कंसेप्चुअली पढ़ने की कोशिश करते हैं। शेयर बेस्ड employee benefit पे फोकस है हमारा, sweat equity एंड में देखेंगे। शेयर बेस्ड employee benefit में कंपनीज कौन सी कवर्ड है हमने समझा, उसके बाद हमने समझा कि कौन कौन से एम्प्लॉइज कवर्ड है, मतलब जो जो एम्प्लॉइज कवर्ड है उन सबको हम ईसॉप, ईएसपीएस दे सकते हैं, सार दे सकते हैं, जनरल employee benefit दे सकते हैं, रिटायरमेंट बेनिफिट दे सकते हैं। मतलब प्रमोटर प्रमोटर ग्रुप को ईसॉप नहीं दे सकते आप, प्रमोटर के प्रमोटर प्रमोटर ग्रुप या फिर जो डायरेक्टर इसका टेन परसेंट उससे ज्यादा शेयर्स है या इंडिपेंडेंट डायरेक्टर, इन लोगों का आप ईसॉप, ईएसपीएस, सार नहीं दे सकते। वंडरफुल, ठीक है, यहाँ पर आते हैं। अब अगर हमें कभी भी हमारे कंपनी में ईसॉप देना है, ईसॉप का एग्जांपल लेके पूरा चैप्टर कंप्लीट करते हैं। ईसॉप देना है तो कंपनी का दो चॉइस है। Whenever company wants to implement a scheme, company has got two choices. Either company can go for direct route और ट्रस्ट रूट। डायरेक्ट रूट का मतलब क्या है, कंपनी सीधा एम्प्लॉय को बोलेगी कि अगर जो जो व्यक्ति ने कंडीशंस कंप्लाई की उनको हम शेयर्स दे देंगे, जो जो हमारे एम्प्लॉयमेंट में रहे for one year they will be getting these many shares at this price. ESOP दे दिया डायरेक्टली कंपनी ने, डायरेक्ट रूट। दूसरा होता है trust route. Company creates a trust and then the trust gives the option to the employees. Trust buys share from the market and trust gives shares to the employees. Trust route. अगर आपकी कंपनी सेकेंडरी एक्विजिशन या फिर गिफ्ट इन्वॉल्व कर रही है तो ट्रस्ट रूट मैंडेटरी है। दो रूट्स होते हैं, direct route, trust route. Trust route is mandatory अगर आप सेकेंडरी एक्विजिशन या गिफ्ट इन्वॉल्व कर रहे हो। फिर क्या एक सिंगल ट्रस्ट में मल्टीपल स्कीम्स चल सकती है? जी हाँ, एक सिंगल ट्रस्ट के अंदर मल्टीपल स्कीम्स चल सकती है। ट्रस्ट डीड और उसमें कोई भी मॉडिफिकेशन होता है, you have to inform stock exchange. कौन लोग ट्रस्टी नहीं बन सकते? हमारी कंपनी के director, KMP, promoter of our company, holding company, subsidiary company, ये सब लोग कोई भी इस स्कीम के ट्रस्टी नहीं बन सकते। या फिर कोई भी ऐसा व्यक्ति who is holding ten percent of share capital या फिर वोटिंग राइट, ये व्यक्ति भी ट्रस्टी नहीं बन सकता। फिर आते हैं जो शेयर्स ट्रस्ट के पास हैं उस पर वोटिंग राइट नहीं मिलेंगे, अदरवाइज कंट्रोल आ जाता है। तो जो शेयर्स ट्रस्ट के पास है उस पर ट्रस्टी वोटिंग राइट एक्सरसाइज नहीं करेगा। इस ट्रस्ट के पैसे से आप सिर्फ डिलीवरी बेस्ड ट्रेडिंग कर सकते हो, आप डेरिवेटिव ट्रेडिंग नहीं कर सकते। उसके बाद में ये जो कंपनी है, कंपनी ट्रस्ट को लोन दे सकती है, बिकॉज आज की तारीख में ट्रस्ट है, हमने ट्रस्ट क्रिएट कर दिया और ईसॉप दे दिया। ट्रस्ट को मार्केट से शेयर्स खरीदने हैं और एम्प्लॉइज को देना है ना, एम्प्लॉइज से जो पैसा मिलेगा वो तो मार्केट से कम का मिलेगा, तो ये पैसा कहां से आता है? Company gives loan to the trust to acquire shares from the market and then जितना पैसा एंड में ट्रस्ट का बचता है वो लोन रिपे कर देते हैं, बाकी कंपनी अपना एक्सपेंस मान लेती है। तो कंपनी ने आज दस करोड़ का लोन दिया, ट्रस्ट ने 10 करोड़ के शेयर्स ले लिए, एम्प्लॉय से पैसे आए 6 करोड़, 4 करोड़ ट्रस्ट का नुकसान है, कंपनी को सिर्फ 6 करोड़ का लोन रीपे होगा, 4 करोड़ कंपनी अपना बिजनेस एक्सपेंस मान लेती है एम्प्लॉइज के लिए। ये कुछ पॉइंट्स हुए यहाँ पे। इसके बाद में आता है शेयर हेल्ड विद ट्रस्ट, के ट्रस्ट ने जो भी शेयर्स होल्ड कर रखे हैं उनको non promoter non public share holding माना जाता है। तो ना तो मिनिमम पब्लिक शेयर होल्डिंग में 25% में आता है, ना ही प्रमोटर होल्डिंग की 20% में आता है। The shares held by trust is going to be non promoter non public share holding. ये बहुत इंपॉर्टेंट एरिया है, लिमिट ऑन सेकेंडरी एक्विजिशन। आज हमने एक ट्रस्ट बना दी, अभी ट्रस्ट क्या कर रही है, ये ट्रस्ट सेकेंडरी एक्विजिशन कर रही है और ईसॉप्स दे रही है। तो सेकेंडरी एक्विजिशन में लिमिट आता है, पर ईयर की लिमिट कितनी है, 2%। एक ट्रस्ट 2% से ज्यादा एक साल में एक्विजिशन नहीं कर सकती। सो पर ईयर की लिमिट है 2%। Sir overall limit for A, B and C, that is ESOP, ESPS and SAR, इन तीनों के लिए एग्रीगेट लिमिट है 5%। कि ये एक साल में 2% कर सकते हैं, बट सेकंड ईयर में भी 2%, थर्ड ईयर में 1% ही कर पाएंगे, because per year limit is 2%, aggregate limit is 5%। For general employee benefit scheme and retirement benefit scheme the limit is only of 2%। All the scheme is 5%, that is okay. अगर एक स्कीम में आप मल्टीपल स्कीम्स चला रहे हैं ट्रस्ट में तो एग्रीगेट लिमिट आपको 5% की मिलती है। आपको क्या ध्यान रखना है, आपको ये ध्यान रखना है कि एक साल में maximum secondary acquisition can be 2%। Aggregate limit for A, B and C is 5%, for D and E is aggregate limit is also 2%. तो जनरल employee benefit और रिटायरमेंट बेनिफिट के लिए एग्रीगेट लिमिट भी 2% ही है। और when it comes to ESOP, ESPS and SAR, उनके लिए पर ईयर लिमिट है 2%, एग्रीगेट लिमिट इज 5%। फिर आता है कि क्या हम ऑफ मार्केट ट्रांसफर कर सकते हैं क्या? ऑफ मार्केट मतलब विदाउट स्टॉक एक्सचेंज। दो सर्कमस्टांसेस में आप ऑफ मार्केट ट्रांसफर कर सकते हैं, only in two circumstances. The first one is what you can transfer to employees, या फिर you can participate in the open offer. जो अपना टेक ओवर कोड का ओपन ऑफर आता है उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो दो केसेस में आप ऑफ मार्केट ट्रांसफर कर सकते हैं, transfer to employee and participation in open offer. फिर आता है सर हम हमारे जो शेयर्स अक्वायर किए उनको सेल कर सकते हैं क्या? अरे आइडियली तो सेल करना अलाउड ही नहीं होना चाहिए ना, बिकॉज आप जो शेयर्स ट्रस्ट अक्वायर कर रहा है ये अक्वायर कर रहा है ताकि किसको दे पाए, एम्प्लॉइज को, तो बेचना क्यों है? लेकिन कुछ केसेस में सेल करना अलाउड है। किन केसेस में सेल करना है? Trust shall not sell the shares except, तो ये कुछ केसेस में सेल करना अलाउड है। क्या? पहला, अगर कोई टैक्स ऑब्लिगेशन है या रिलेटेड एक्सपेंस आ रहे हैं ईसॉप्स के, ईसॉप्स के ही खर्चों के लिए अगर आपको थोड़े शेयर्स बेचने पड़ रहे हैं तो आप बेच सकते हैं। दूसरा, अगर सार है तो SAR can be cash settled as well, stock appreciation right याद आ रहा है, it can be cash settled, तो आपने उसके लिए कुछ शेयर्स अक्वायर किए थे, तो सार अगर एक्सरसाइज कर रहे हैं तो उन शेयर्स को सेल करके ये जो बेनिफिट है ये कैश फॉर्म में लोगों को दिया जा सकता है। स्टॉक अप्रिसिएशन राइट में जरूरी नहीं है कि एम्प्लॉय को शेयर से मिले, उनको हो सकता है कैश मिलेगा, लेकिन वो कैश उनको मिलता है dependent on the share price. तो कंपनी कभी-कभी क्या करती है, शेयर खरीद के रख लेगी कि शेयर प्राइस बढ़ा तो आपको बेनिफिट मिलेगा, शेयर प्राइस बढ़ा तो शेयर्स को सेल करती है, जो एडवांटेज है वो एम्प्लॉइज में बांट देती है। तो सार एक्सरसाइज करते टाइम भी सेल करने की जरूरत आ सकती है। तीसरा, जनरल एम्प्लॉय बेनिफिट स्कीम और रिटायरमेंट बेनिफिट स्कीम के अंदर हम शेयर्स रखते हैं ताकि इमरजेंसी के समय पे काम आए। तो इमरजेंसी के समय पे उन शेयर्स को बेचेंगे तभी तो पैसा काम आएगा।
तो तीन केसेस हमने क्या पढ़े अभी तक कि जिन केसेस में जनरली हम कोई भी ट्रस्ट अपने शेयर्स को बेचेगा नहीं, लेकिन इन तीन केसेस में शेयर्स बेचना अलाउड है। टैक्स ऑब्लिगेशन रिलेटेड एक्सपेंस के लिए सार एक्सरसाइज कर रहे हैं तब पार्ट डी और ई, मतलब रिटायरमेंट बेनिफिट स्कीम और जनरल एम्प्लॉय बेनिफिट स्कीम के अंदर इमरजेंसी का केस आ गया तब भी आप सेल कर सकते हैं। उसके बाद में if you want to participate in buyback, open offer, delisting offer, कोई भी एग्जिट अपॉर्चुनिटी जहां पे कंपनी शेयर्स अक्वायर कर रहा है, कंपनी जब भी शेयर्स अक्वायर करता है हमें पता है कंपनी अक्वायर करता है एट अ हायर प्राइस, तो अगर कभी भी ऐसा बायबैक या ऐसी कोई अपॉर्चुनिटी मिल रही है तो भी आप उन शेयर्स को उसके अंदर सेल ऑफ कर सकते हैं। एंड में अगर आपके पास में बच जाता है पैसा तो लोन रीपे कर रहे हो तो जो शेयर्स बच गए उनको सेल ऑफ करके उससे आप लोन भी रीपे कर सकते हैं। Next, winding up of the scheme, next page पे दिया हुआ है ये वाइंडिंग ऑफ द स्कीम। अगर आपकी स्कीम वाइंड अप हो रही है तो भी बचे हुए शेयर्स को आप बेच देंगे। और लास्ट में आपने स्पेसिफिक SEBI से अप्रूवल लिया है after paying an fees of 1 lakh rupees, approval SEBI ने आपको एक्सेप्शनली दिया तो भी आप शेयर्स को सेल कर सकते हैं। ये 1 2 3 4 5 6 7, ये 7 केसेस में you are allowed to sell the share. Generally you are not allowed to sell the share. ये 7 केसेस क्या आते हैं? पहला, अगर आपके एम्प्लॉइज के tax obligation, ESOP related tax obligation, other expense आ रहा है तो आप सेल कर सकते हैं। अगर सार के एक्स को एक्सरसाइज कर रहे हैं लोग तो आप सेल कर सकते हैं। इमरजेंसी आ गई है for general employee benefit, retirement benefit, तो आप सेल कर सकते हैं। आप बायबैक में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, आप डीलिस्टिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। जहां पे भी कंपनी ओवर ओपन ऑफर आ रहा है, कंपनी शेयर्स लेने को रेडी है, तब आप वहां पे पार्टिसिपेट करके सेल कर सकते हैं। लोन रीपे करने के लिए सेल कर सकते हैं। कंपनी वाइंड अप हो रही है तब आप सेल कर सकते हैं। और अगर आपने SEBI से स्पेसिफिक अप्रूवल ले लिया है by paying that 1 lakh rupees का फीस, तो, तो ऑफकोर्स आप सेल कर सकते हैं। इन केसेस में सिक्योरिटीज को सेल करना अलाउड है, अदरवाइज सिक्योरिटीज को सेल करना बिल्कुल कतई अलाउड नहीं है। उसके बाद में अब छोटे-छोटे पॉइंट्स आ जाते हैं। ये सबसे इंपॉर्टेंट एरिया होता है, ये डिफिकल्ट टू स्टडी होता है, उसके बाद में काफी आसान है। Eligibility criteria, compensation committee will decide कि कौन से एम्प्लॉइज एलिजिबल है, कौन से एम्प्लॉइज एलिजिबल नहीं है। अब ये कंपनसेशन कमेटी क्या करती है? ये करती है the entire administration and super superintendence of the scheme. Administration and superintendence of the scheme की पूरी स्कीम कैसे चल रही है, द दे, उनका कॉम्पोजिशन कैसा होगा, exactly same like nomination remuneration committee under regulation 19। तो नॉमिनेशन रेम्यूनरेशन कमेटी का जो कॉम्पोजिशन होता है वो सेम होता है कॉम्पोजिशन कमेटी का भी, यहाँ पे कंपनसेशन कमेटी का भी। और कभी-कभी तो कंपनी क्या बोलती है, हमारी जो नॉमिनेशन रेम्यूनरेशन कमेटी है यही कंपनसेशन कमेटी बन के काम करेगी। तीसरा, ये क्या करते हैं, डिटेल्ड टर्म्स एंड कंडीशंस बनाते हैं for ESOPs and everything, any scheme, and suitable policies procedure भी बनाते हैं। डिटेल्ड टर्म्स एंड कंडीशन भी बनाते हैं, सूटेबल पॉलिसी प्रोसीजर भी बनाते हैं। शेयरहोल्डर अप्रूवल, अगर कभी भी आपको कोई भी स्कीम लॉन्च करनी, you need to pass a special resolution. वो स्पेशल रेजोल्यूशन पास करते समय आपको एक्सप्लेनेटरी स्टेटमेंट भी देना है और कुछ केसेस में आपको एक्स्ट्रा स्पेशल रेजोल्यूशन पास करना है। स्पेशल रेजोल्यूशन पास करना है, एक्सप्लेनेटरी स्टेटमेंट लेना है और कुछ केसेस में आपको एडिशनल रेजोल्यूशंस पास करने होते हैं। जैसे कि अगर आप सेकेंडरी एक्विजिशन करें तो एडिशनल रेजोल्यूशन, मान लीजिए आपने आज शेयर होल्डर से अप्रूवल लिया that you want to go ahead with a scheme, share holders ने कह दिया तथास्तु, go ahead with the scheme, ठीक है, लेकिन अब आप कह रहे हो कि हमें इस स्कीम में सेकेंडरी एक्विजिशन भी करना है, तो शेयर होल्डर्स से एक और बार आशीर्वाद लेना होगा तथास्तु, मतलब if at all you want to involve secondary acquisition you need to take two resolutions from share holders. पहला resolution approval for ESOP, second resolution की ईसॉप हम कैसे करेंगे सेकेंडरी एक्विजिशन के साथ, so separate resolution for secondary acquisition.
नेक्स्ट, अगर इस बीच आपका कैपिटल एक्सपांशन हो गया, आपने सोचा था 5% तक ही एक्वायर कर सकते हैं, शेयर्स इशू हुए, कैपिटल एक्सपांशन हुआ, तो वो एक्स्ट्रा थोड़ा सा और एक्वायर कर सकते हैं ना। अब वो एक्वायर करने के लिए एक और स्पेशल रेजोल्यूशन। उसके बाद में अगर मान लीजिए आप ये ऑप्शन देना चाहते हो, अपनी कंपनी के एम्प्लॉइज को दे रहे हो वहां तक तो ठीक है, अगर आप अपने सब्सिडरी कंपनी के एम्प्लॉइज या होल्डिंग कंपनी के एम्प्लॉइज को देना चाहते हैं तो एक और रेजोल्यूशन। और लास्ट पॉइंट आता है कि अगर आप कभी भी आइडेंटिफाइड एम्प्लॉइज को एक साल में कितना दे रहे हो, इक्वल टू और exceeding 1% of the issued capital, तो उसके लिए एक्स्ट्रा रेजोल्यूशन। मतलब ये सब एडिशनल है। एडिशनल क्यों रखा है? अलार्मिंग बेल की तरह, ताकि शेयरहोल्डर्स को समझेगा ये कुछ एक्स्ट्रा कर रहे हैं, एडिशनल रेजोल्यूशन है। इन चार केसेस में you to pass additional resolutions. इसके बाद में आता है variation of terms of the scheme. एक बार एक स्कीम बना दी, फिर उसको वेरिएशन कर सकते हैं क्या आप? एक्सरसाइज के पहले वेरिएशन कर सकते हो, लेकिन it has to be for the benefit of employees. For the benefit of employee आप इसका वेरिएशन कर सकते हो। Winding up of the scheme, अगर कभी भी स्कीम वाइंड अप होती है तो जो भी पैसा बचता है उसका क्या करेंगे? पहला repayment of the loan, loan repay कर देंगे, या फिर डिस्ट्रीब्यूशन टू एम्प्लॉइज, जैसे खड़े हो जाएंगे पूरे एम्प्लॉइज को बोल देंगे ले लो जिसपे जो नोट गिर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। And last transfer to another scheme, आपकी कोई और स्कीम चल रही है आप वहां पे ट्रांसफर कर दोगे। तो प्रैक्टिकल नहीं है बट थियोरेटिकल पॉइंट्स ये कि कोई भी पैसा बचेगा तो you will be repaying the loan, distribution to employees, transfer to another scheme. Of course you going to repay the loan, but उन्होंने कहा है रीपे कर दो लोन या एम्प्लॉइज में बांट दो या फिर किसी और स्कीम में ट्रांसफर कर दो। नॉन ट्रांसफरेबिलिटी, मुझे बताओ कि अगर मान लिया मेरे, मान लीजिए मेरे पास ईसॉप है, मैं उस ईसॉप को ट्रांसफर कर सकता हूं क्या? The answer is no. जब तक उसके अगेंस्ट मुझे शेयर नहीं मिल जाता तब तक मैं ट्रांसफर नहीं कर सकता हूं। हाँ मुझे शेयर मिल गया, लॉक इन खत्म हो गया, अगर कोई है ईएसपीएस का लॉक इन तो वो खत्म होने के बाद मैं ट्रांसफर कर सकता हूं। जब तक मेरे पास ईसॉप या ईएसपीएस कोई बेनिफिट है, बेनिफिट can not be transferred. चलो ये बेनिफिट को बैंक में जमा करा के लोन ले सकता हूं क्या? नहीं, ना तो इट कैन बी ट्रांसफर्ड, ना ही it can be pledged, hypothecated, mortgaged. फिर लेकिन अगर किसी व्यक्ति की मृत्यु हो गई तो ये बेनिफिट उसके लीगल एयर के पास चले जाता है, या फिर किसी व्यक्ति का अगर परमानेंटली डिसेबल हो गया during the course of employment तो उसके अंदर उसी व्यक्ति के अंदर उसी टाइम पे वो क्या हो जाता है, वेस्ट हो जाता है, उसको पूरा टेन्योर कंप्लीट करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है, क्योंकि टेन्योर तो कंप्लीट कर नहीं सकता ना। अरे मेरी एक टांग नकली थी लेकिन फिर मैंने टेन्योर कंप्लीट किया क्योंकि मुझे ईसॉप चाहिए था। It doesn't work that way ना। अगर मान लीजिए ऐसा हो चुका है कि ऑफिस के दौरान मेरे को कुछ हो चुका है कि मैं काम नहीं कर सकता, तो भी ऐसा माना जाएगा कि पूरा का पूरा टेन्योर मैंने कंप्लीट किया है। तो परमानेंट डिसेबल भी हो गए तो भी आपको फिर ईसॉप मिलेंगे, ये नहीं बोलेंगे कि ऑफिस आना पड़ेगा। And last is resignation termination. हाँ सर सुनो, कोई मर गया तो भी मिल रहा है उसको, अगर परमानेंट डिसेबल है तो भी मिल रहा है, सर मैं टर्मिनेट में छोड़ के चले जाऊंगा तो भी मिलेगा क्या? भग यहां से, इट विल एक्सपायर। तो ऑफकोर्स अगर आप टर्मिनेट या रिजाइन करते हैं तो आपको कोई भी ईसॉप का बेनिफिट नहीं मिलता है। लिस्टिंग ऑफकोर्स होगी, आप जब भी ईसॉप इशू करेंगे जो एडिशनल शेयर्स इशू हो रहे हैं उनकी भी लिस्टिंग करेंगे। अगर आप न्यू शेयर्स इशू कर रहे हो, अगर आप सेकेंडरी एक्विजिशन में लेके वही शेयर दे रहे हो तो, तो जरूरत ही नहीं है लिस्टिंग की, लेकिन अगर आप फ्रेश शेयर्स इशू करो उनकी भी लिस्टिंग होगी। तीन कंडीशन है। पहला, Scheme is in compliance with the regulation, आपने स्टॉक एक्सचेंज का प्रिंसिपल इन प्रिंसिपल अप्रूवल ले लिया है और ये सब होने के बाद आपने स्टॉक एक्सचेंज को इन्फॉर्म भी कर दिया है। स्कीम रेगुलेशन के हिसाब से है, स्टॉक एक्सचेंज से इन प्रिंसिपल अप्रूवल ले लिया है और शेयर्स इश्यू करते टाइम स्टॉक एक्सचेंज को इन्फॉर्म भी कर दिया है, तो क्या होगा, आप लिस्टिंग के लिए एलिजिबल हो। सर्टिफिकेट फ्रॉम ऑडिटर, आपका सेक्रेटरियल ऑडिटर को सर्टिफिकेट देना होगा कि सारे रेगुलेशन की सारी कंप्लायंस को कम, आपने रेगुलेशन की सारी रिक्वायरमेंट को कंप्लाई किया है। इजी पॉइंट। इसके बाद में ये लोग क्या करते हैं, जो भी पाँचों रेगुलेशन है उसके बाद पाँचों स्कीम्स है उनके बारे में थोड़ी थोड़ी बात बताइए। ESOP, ESPS, SAR, general employee benefit scheme, retirement benefit scheme. हमने एक चार्ट करके भी पढ़ा था इसको, एकदम सिंपल समझते हैं, दिमाग अच्छे से बैठाना। ईसॉप, ईएसपीएस, सार, तीनों में एक पॉइंट आता है। सबसे पहला एडमिनिस्ट्रेशन एंड इंप्लीमेंटेशन। तीनों में क्या लिखा है, administration and implementation will be as per the scheme, कुछ भी नहीं, ठीक है। फिर आता है pricing, company is free to determine the price but accounting standard accounting policy का ध्यान रख लेना। काम की चीज आती है वेस्टिंग पीरियड। अब यहां पे ध्यान से सुनना, ESOP, ESPS, SAR, vesting period. ESOP में वेस्टिंग पीरियड होता है क्या? Yes, minimum vesting period of 1 year. ESPS में वेस्टिंग पीरियड होता है क्या? नहीं, no vesting period, not applicable. SAR, SAR में वेस्टिंग पीरियड होता है क्या? Yes, minimum vesting period of 1 year. ESOP, ESPS, SAR में जो पहले के दो पॉइंट तो इजी थे, फिर मैं बात करता हूं वेस्टिंग पीरियड का, 1 year, 1 year, no vesting period for ESPS। Next आता है लॉक इन। ईएस, ईसॉप में कोई लॉक इन होता है क्या? No mandatory lock in, company can keep any lock in but no lock in as per the regulation. ESPS में minimum lock in of 1 year, SAR में भी there is no lock in. तो मतलब 1 ईयर, 1 ईयर, 1 ईयर हर जगह पर है। ईसॉप और सार में मिनिमम 1 ईयर का क्या है? वेस्टिंग पीरियड। ईएसपीएस में 1 ईयर का क्या है? लॉक इन। वहां पे एक बहुत ज्यादा कैच भी है कि ईएसपीएस में 1 ईयर का लॉक इन है ना। What is ESPS? ESPS is when a company is issuing shares as a part of public issue, कि पब्लिक को इश्यू कर रहा हूं, थोड़ा सा हम एम्प्लॉय को भी दे देंगे। ये 1 ईयर का लॉक इन सिर्फ तब एप्लीकेबल होगा जब आप एम्प्लॉइज को जिस प्राइस पे शेयर दे रहे हो, this is lesser than public issue price. अगर एम्प्लॉय को भी उसी प्राइस पे दे रहे हो, पब्लिक को भी उसी प्राइस पे दे रहे हो, तो लॉक इन नहीं आएगा। लॉक इन सिर्फ तब आएगा जब पब्लिक इशू प्राइस से कम में आप एम्प्लॉइज को दे रहे हैं। ये हो गया, इसके बाद में कुछ खास नहीं है। क्या कोई राइट मिलता है ऑप्शन होल्डर को? नन। कोई डिविडेंड विविडेंड कुछ भी नहीं मिलेगा जब तक आपको शेयर नहीं मिल जाता, तब तक कोई राइट नहीं है आपके पास में। कॉन्सिक्वेंस ऑफ, ओ हाँ, बहुत इंटरेस्टिंग एरिया ये भी, consequences of failure to exercise option. ESOP में, ईसॉप में अगर मान लीजिए 1 ईयर का पूरा रिक्वायरमेंट था वेस्टिंग पीरियड, आप 1 ईयर पूरे एम्प्लॉयमेंट में रहे और उसके बाद में एंड होता है, अब आपका वेस्टिंग पीरियड हो चुका है, अब एक्सरसाइज करते टाइम अगर आप बोलते हो कि मुझे शेयर नहीं चाहिए तो कुछ पैसा रिफंड होता है क्या? नहीं। If you have completed the vesting period and then you do not want to exercise, the entire money will be forfeited. But if you have not completed the vesting period, आपका 1 ईयर कंप्लीट ही नहीं हुआ है, आपने 6 मंथ्स के बाद ही जॉब छोड़ दी, पूरा का पूरा पैसा जो अभी तक आपका डिडक्ट हुआ है वो पूरा क्या हो जाएगा? रिफंड। सुनने में अजीब लगता है, और मैंने आपको लॉजिक पहले भी बताया था इसका क्या है, प्रोविजन यही है जिसका ध्यान रखना है कि अगर एक व्यक्ति है उसने अपना पूरा टेन्योर कंप्लीट कर लिया, ऑप्शन उसमें वेस्ट हो चुके हैं, फिर वो बोलता है एक्सरसाइज नहीं करने का है, तो उसका पैसा फोरफीट कर लेंगे। लेकिन अगर एक व्यक्ति के अंदर ऑप्शन कभी वेस्ट ही नहीं हुए थे, उसने टेन्योर के बीच में छोड़ दिया है, तो उसका जितना पैसा उससे लिया है वो पूरा का पूरा रिफंड कर दिया जाएगा। इसके बाद में कुछ चीजें कॉमन है हर जगह पे। अगर मान लीजिए कहीं पे भी मर्जर अमालगमेशन हो गया तो जो आपने पुरानी कंपनी में कंप्लीट किया टेन्योर वो आगे वाली कंपनी में कंटिन्यू होगा। For example vesting period minimum 1 year है, आपने 4 मंथ्स यहां हो गए तो वहां पे 8 मंथ्स ही कंप्लीट करना है in the new company. Lock in था तो लॉक इन हमारा 3 मंथ्स यहाँ पे हो गया तो रिमेनिंग 9 मंथ्स ही कंप्लीट करना है। तो मर्जर अमालगमेशन कोई भी ऐसी कंपनी तो वहां पे रिमेनिंग पार्ट ही करना होता है। उसके बाद में डेथ या परमानेंटली इनकैपेसिटी आप हो चुके हैं तो वहां पे जैसे कि मतलब वेस्टिंग पीरियड आपको कंप्लीट करने की जरूरत नहीं है। अगर आपकी मृत्यु हो चुकी है और आपको कहा था 1 ईयर तक एम्प्लॉयमेंट में रहोगे तो ही आपको ईसॉप मिलेंगे। 7 मंथ्स के बाद आपकी मृत्यु हो गई है, अब 5 मंथ्स घूमोगे क्या वहां पे ईसॉप के लिए? नहीं। तो वहां पे क्या आपके बच्चों को शेयर दे दिया जाता है कि भाई तुम ले जाओ, पिताजी को बोलो आने का नहीं यहाँ पे, ठीक है। और अगर मान लीजिए कुछ ऐसा हो चुका है कि परमानेंटली इनकैपेसिटी आपकी हो चुकी है तो उसके अंदर ऐसा है कि वहां पर आपको शेयर दे दिए जाते हैं कि अब आपको भी आने की जरूरत नहीं, आप घर पे बैठो, शेयर्स आपको आपके टाइम पे मिल जाएंगे, हम ये मानेंगे कि आपने जॉब पूरी कंप्लीट कर ली है। उसके बाद में ईएसपीएस आता है, ईएसपीएस में पब्लिक इशू का ऐसा पार्ट मिल जाता है, administrative implementation same as per the scheme, pricing and lock in, no vesting period but there is a lock in of 1 year. और यहां पे जो मैंने आपको बात बताई थी कि अगर सेम प्राइस पे दिया पब्लिक और एम्प्लॉय को तो कोई लॉक इन नहीं है। ये लॉक इन 1 ईयर का तब होगा जब एम्प्लॉय को थोड़ा सा कम प्राइस में दिया। फिर वापस मर्जर वाला पॉइंट, डेट और परमानेंटली इनकैपेसिटी वाला पॉइंट, ठीक है। फिर आता है सार। सार में एक चीज अच्छी समझना, stock appreciation right, it could be either equity settled और कैश सेटल्ड। वैसे रेगुलेशन प्रिज्यूम करता है इक्विटी सेटल्ड का, लेकिन it can be equity settled और it can be cash settled. तो यहां पे हम लोग पढ़ते हैं, इसके अंदर भी वेस्टिंग पीरियड ऑफ 1 ईयर है, एडमिनिस्ट्रेशन सेम है, equity settle cash settle as per the scheme होगा जो भी आपने बताया था। राइट ऑफ सेट होल्डर, कोई राइट नहीं मिलता है जब तक शेयर नहीं मिलते तब तक कोई राइट नहीं, कोई डिविडेंड, कोई जनरल मीटिंग कहीं नहीं बुलाते आपको। उसके बाद में यहाँ पर सेम मर्जर वाला पॉइंट, पर डेट और परमानेंटली इनकैपेसिटी वाला पॉइंट सेम। एक पॉइंट इतना सा आ गया कि अगर कभी भी किसी को शेयर भी दे रहे हैं लेकिन फ्रैक्शन में कैसे देंगे, तो उतना फ्रैक्शन पोर्शन के लिए उसको कैश मिल जाता है। फॉर एग्जाम्पल आपको बोला कि आपको 10,000 के शेयर मिलेंगे, पर 10,000 में एग्जैक्ट शेयर आएंगे थोड़ी, मान लो एक शेयर 1100 रुपए का है, तो आपको हो सकता है कि यहाँ पे सिर्फ आपके लिमिटेड शेयर है, 200 रुपए बच जाएंगे, तो आपको जितने शेयर्स आते हैं उतने शेयर दे दिए, फ्रैक्शनल पोर्शन के लिए आपको दे दिया जाएगा कैश। फिर आते हैं दो general employee benefit scheme and retirement benefit scheme, theoretical है लेकिन इसका बस एक कंडीशन पता होना चाहिए। पहली चीज तो जनरल employee benefit स्कीम एक स्कीम बनाई है हमने for the general benefit of employee. Generally यहाँ पे क्या होता है, जनरल employee benefit और रिटायरमेंट बेनिफिट में स्कीम हर एक कंपनी में होती है, बट उसमें वो लोगों से पैसा कलेक्ट करके पैसे फॉर्म में रखते हैं। यहाँ पे इन्होंने क्या कहा कि यार, यार rather than keeping the money in money form, you invest in the shares and keep it in share form, तो पैसा बढ़ेगा तो सही ना। तो that is general employee benefit scheme which is share based, that is retirement benefit scheme which is share based. तभी तो याद आ रहा है कि हम शेयर्स को सेल कर सकते थे इमरजेंसी के केस में, तो अगर रिटायरमेंट हो रहा है तो लोगों को तो पैसा देंगे, तो आप शेयर्स बेच के पैसे दे सकते हो। ये लॉजिक था। यहाँ पे बस एक कंडीशन है दोनों जगह पे, that the shares of the company और shares of listed holding company shall not exceed 10% of the book value, market value, fair value of the total assets of the scheme. तो हमारी स्कीम के जो टोटल एसेट्स हैं उनका book value, market value, fair value तीनों सेम ही होगा, I am telling you, but फिर भी इन एक्सेप्शनल केसेस अलग होता है। तो book value, market value, fair value तीनों निकालेंगे, उसमें से लोएस्ट निकालेंगे, उसका जो 10% है उससे ज्यादा आप शेयर्स में इन्वेस्ट नहीं कर सकते। मतलब बोला है शेयर में करो बट एक लिमिट के अंदर करो। So the total shares of your company और listed holding company can not be more than 10% of the book value, face value, book value, fair value, market value, whichever is lower. तो हमारी कंपनी का बुक वैल्यू लिया, मार्केट वैल्यू लिया, फेयर वैल्यू लिया, जो लोएस्ट है उसका 10% लिया, मैक्सिमम इतना शेयर्स में हो सकता है। Maximum amount of shares of the company और the listed holding company can be 10% of the fair value, market value, book value, whichever is lower. और सेम दोनों जगह पे कॉपी पेस्ट हो जाता है। और ये आता है यहाँ पे सब्सटैंशियल पार्ट खत्म। इसके बाद में गरीब से टॉपिक आता है चैप्टर का part B, that is sweat equity share. Chapter का नाम है SEBI share based employee benefit and sweat equity share regulation 2021। अब sweat equity share की बात करते हैं, इत्तू इत्तू से बात आती है इसके अंदर। पहला एम्प्लॉय मतलब क्या, क्योंकि जब मैंने पिछली डेफिनेशन ऑफ एम्प्लॉय पढ़ी थी उसने शुरू में कह दिया था employee other than sweat equity shall mean, तो only for the purpose of share based employee benefit. Employee का डेफिनेशन पढ़ा था बड़ा सा, यहाँ छोटा सा डेफिनेशन है। Employee means employee of the work company working in India और abroad, director of the company whether whole time और नॉट। तो employee whether working in India और abroad, director whether whole time और नॉट। बहुत अच्छी बात है। Issue of sweat equity shares to employee, क्या आप एम्प्लॉइज को sweat equity शेयर्स इशू कर सकते हैं? What do you mean by sweat equity share, यहां पे बताने की उन्होंने कोशिश की। Sweat equity shares refers to equity shares issuing to your employees, issuing to your employees and these regulation to your employees for providing know how और making available right in the nature of intellectual property right और value addition by whatever name called. तो कोई भी कंपनी सेक्शन 54 को सेटिस्फाई करते हुए अपने अगर एम्प्लॉइज को इक्विटी शेयर दे रही है फॉर प्रोवाइडिंग नो हाउ और making available right where whatever name called IPR, किसी भी नाम से अगर कर रहे हैं, उनको जो हम शेयर्स देते हैं they will be known as sweat equity share. उन्होंने स्वेट बहाया और हमने उनको शेयर दिया, sweat equity share. Maximum quantum of sweat equity shares allowed, कि कितने आप मैक्सिमम sweat equity शेयर एक कंपनी इशू कर सकती है in a year, maximum 15% of paid up capital and aggregate 25% of paid up capital. एक साल में 15% of paid up capital, aggregate 25% of paid up capital issue कर सकते हैं, समझना अच्छे से। और यस, स्पेशल रेजोल्यूशन अच्छे से आ जाओ यहाँ पे कि एक कंपनी जब भी sweat equity sweat equity share issue करना चाहती है, the company will have to pass a special resolution. Wonderful. अब यहाँ पे क्या लिखा है सुनना, ये जब आप स्पेशल रेजोल्यूशन पास करेंगे, you have to pass a special resolution, साथ में एक्सप्लेनेटरी स्टेटमेंट होना चाहिए। अब सुनना अच्छे से, the issue of sweat equity share to employee who belong to promoter promoter group shall be approved by way of resolution passed by simple majority of the shareholder in general meeting. However, for passing such resolution, voting through postal ballot, e-voting is mandatory, is adopted. तो जब भी आप sweat equity shares इशू कर रहे हो प्रमोटर प्रमोटर ग्रुप को, तो जो रेजोल्यूशन पास करोगे उसमें प्रमोटर तो वोट नहीं करेंगे, और साथ में वो वोटिंग होगी कैसे, पोस्टल बैलेट से, ई वोटिंग से। पोस्टल बैलेट ई वोटिंग अगर आपको याद है तो अच्छी बात है। इसमें बस क्या होता है, इसमें एवरीवन पार्टिसिपेट्स, घर बैठे बैठे भी पार्टिसिपेट करते हैं, उनको जनरल मीटिंग में आने की आवश्यकता नहीं होती है। तो नॉर्मली आपको स्पेशल रेजोल्यूशन पास करना है, ठीक है, लेकिन अगर आप sweat equity शेयर्स दे रहे हैं प्रमोटर प्रमोटर ग्रुप को, तो कंपल्सरीली आपको ई वोटिंग पोस्टल बैलेट से वोटिंग करानी है, और प्रमोटर ऑफकोर्स वोट नहीं कर सकते।
फिर आता है special resolution for each issue, हर एक इशू के लिए सेपरेट रेजोल्यूशन पास करना होता है, और एक स्पेशल रेजोल्यूशन की वैलिडिटी कितनी रहती है? 12 months. Life is pretty easier, easier here. उसके बाद में आता है pricing of sweat equity share, कि sweat equity share कितने में दे सकते हो, it will be same like preferential issue under ICDR. तो इन्होंने प्रोविजन ही नहीं बताया, हम बहुत खुश हो गए। फिर आया वैल्यूएशन, इन्होंने बेवकूफ जैसे बातें की कि वैल्यूएशन कैसे होगा। वैल्यूएशन होगा बाय अ मर्चेंट बैंकर, क्योंकि प्रॉब्लम क्या आती है वैल्यूएशन की, आप जब भी sweat equity share दे रहे हो, बदले में जो चीज ले रहे हो उसकी वैल्यू डिटरमिन नहीं कर सकते। आज की तारीख में उन चीज की वैल्यू, कोई आईपीआर है, आईपीआर की वैल्यू डिटरमिन करना is damn difficult, how you determine the value of an IPR. तो वैल्यूएशन कैसे करेंगे? वैल्यूएशन करेगा बाय अ मर्चेंट बैंकर। अब मर्चेंट बैंकर को आ नहीं रहा है, ही मे कंसल्ट एन expert. तो merchant banker is going to do the valuation, he may if required consult an expert, उस एरिया का जो एक्सपर्ट है उसको, और एंड में जो भी वैल्यूएशन होगा उसका सर्टिफाई कराना होगा बाय अ चार्टर्ड अकाउंटेंट। तो मर्चेंट बैंकर करेगा valuation, he may consult an expert, और एंड में एक सर्टिफिकेशन लेना है from an independent chartered accountant. Accounting treatment very interesting, याद आ रहा है क्या? अकाउंटिंग ट्रीटमेंट बहुत अच्छे से पढ़ा था, अकाउंटिंग एंट्री भी किया था। डिपेंड ये करता है कि आपको कोई अमोर्टाइजेबल या डेप्रिशिएबल असेट मिल रहा है या नहीं। अगर आपको कोई अमोर्टाइजेबल डेप्रिशिएबल असेट मिल रहा है, इसका मतलब आपको एक ऐसा असेट मिल रहा है जो आप बैलेंस शीट में ले जा सकते हो। अगर आपको अमोर्टाइजेबल और डेप्रिशिएबल असेट मिल रहा है तो, तो बहुत आसानी से आप इसको ले जाओगे बैलेंस शीट में और कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। अगर आपको कोई अमोर्टाइजेबल डेप्रिशिएबल एसेट नहीं मिल रहा है, then the entire expense, the entire amount will be charged as expense in PNL account. ठीक है, तो दो केस हो जाएंगे कि हम अगर sweat equity share इशू कर रहे हैं, हमें जो मिल रहा है वो अमोर्टाइजेबल डेप्रिशिएबल असेट है क्या है, तो फिर हम उसको कैरी कर लेंगे बैलेंस शीट में। अगर हमें कोई भी अमोर्टाइजेबल डेप्रिशिएबल एसेट नहीं मिल रहा है, the entire expense will be charged to PNL as an expense. बहुत अच्छा। Placing of auditor certificate before AGM, same जैसे हमने पिछले में शेयर बेस्ड employee benefit में पढ़ा, secretarial auditor has to be present और उसका एक सर्टिफिकेट चाहिएगा हमको at the AGM. Ceiling on managerial remuneration, सुनना, sweat equity share जब भी इशू करेंगे it will form part of managerial remuneration. क्या कह रहे हैं? Sweat equity share are issued to any director manager and the sweat equity share issued to non cash consideration which does not form part of an asset which can be carried to the balance sheet in accordance with the relevant accounting standard. अगर ये चीज कंप्लाई होती है then it will be treated as a part of managerial remuneration. मतलब समझना अच्छे से, कोई भी डायरेक्टर चाहेगा कि उसके मैनेजरियल रेम्यूनरेशन का पार्ट नहीं हो, क्योंकि मैनेजरियल रेम्यूनरेशन पे डायरेक्टर्स को लिमिट होती है, वो इतना ही ले सकते हैं, उससे ज्यादा नहीं ले सकते। तो they would want कि हमें मैनेजरियल रेम्यूनरेशन में सैलरी मिल जाए और sweat equity share मिले over and above, over and above. तो यहां पे क्या कहा कि sweat equity share will form part of managerial remuneration और नॉट। इन्होंने कहा सुनना, if sweat equity shares are issued to any director manager and the sweat equity shares are issued for non-cash consideration which does not form part of an asset which can be carried to balance sheet. सुनो, आप अगर कोई ऐसा असेट लेकर आ रहे हो which can be carried to balance sheet, तो भले ही हम मैनेजरियल रेम्यूनरेशन में कंसिडर नहीं करेंगे। लेकिन अगर आप कोई ऐसा असेट लेके नहीं आ रहे हो which can be carried to balance sheet, हम पूरा एक्सपेंस मान रहे हैं, तो वो मैनेजरियल रेम्यूनरेशन में कंसिडर किया जाएगा। तो कब मैनेजरियल रेम्यूनरेशन में कंसिडर किया जाएगा? अगर आप कोई भी ऐसा असेट लेकर नहीं आ रहे हो which is depreciable, amortizable, and we are giving to a director, of course manager director को दे रहे हैं, तो आपके अगर आप ऐसा असेट लेकर आ रहे हो तो, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपने असेट दिया, बदले में आपको शेयर्स दे दिए, सैलरी अलग से ले लो, तो आपके मैनेजरियल रेम्यूनरेशन के अंदर इंक्लूड नहीं करेंगे। लेकिन अगर आप कोई ऐसा असेट लेकर नहीं आ रहे हो तो हम जो पैसा देंगे वो मैनेजरियल रेम्यूनरेशन के तौर पे देंगे, बिकॉज बदले में कोई असेट तो आप दे ही नहीं रहे हो। मैं क्या कह रहा हूँ, समझने की कोशिश करना। अगर आप कोई ऐसा असेट दे रहे हो जो हम बैलेंस शीट में ले जा सकते हैं, तो इसके बदले में शेयर दे देंगे, मैनेजरियल रेम्यूनरेशन में इंक्लूड नहीं करेंगे, मैनेजरियल रेम्यूनरेशन अलग से ले लो। लेकिन अगर आप कोई असेट लेकर नहीं आ रहे हो तो पूरा का पूरा पैसा मुझे कैसा देना पड़ेगा, मैनेजरियल रेम्यूनरेशन के नाम पे देना पड़ेगा, पूरा का पूरा पैसा। क्लियर है यहाँ पे हम लोग समझना अच्छे से। उसके बाद में आ गया आराम से listing. The sweat equity share shall be listed company shall be eligible for listing. Listing होगी ना, क्यों नहीं होगी लिस्टिंग? बिल्कुल होगी लिस्टिंग। और ठीक है, जनरल ऑब्लिगेशन, जनरल ऑब्लिगेशन आता है और यहाँ पे खत्म हो जाता है। कंपनी की जनरल ऑब्लिगेशन क्या होती है? एक्सप्लेनेटरी स्टेटमेंट आपको जनरल मीटिंग में सबको देना है, सेक्रेटरी ऑडिटर का सर्टिफिकेट आ जाना चाहिए, और the company within 7 days of issue of sweat equity shares they need to make a statement about all of these points. तो ये सारे दो पॉइंट तो पहले से कवर्ड है कि हमें जनरल मीटिंग में एक्सप्लेनेटरी स्टेटमेंट देना है, उसके साथ में जनरल मीटिंग के अंदर हमको जो सेक्रेटरियल ऑडिटर है उसका सर्टिफिकेट चाहिएगा। बस एक चीज आ गई कि 7 दिन के अंदर हमको स्टॉक एक्सचेंज को कुछ इन्फॉर्मेशन देनी होती है, वेरी ऑब्वियसली, और उसके साथ हमारा सर्टिफिकेट शेयर भी खत्म हो जाता है। The regulation is a super easy regulation, कुछ है, अरे कुछ है ही नहीं। मैं अभी भी कह रहा हूं, मैं बार बार कहता रहूंगा, जिस व्यक्ति को I C D R, L O D R, take over code, delisting, delisting पढ़ाना, डीलिस्टिंग, बायबैक और डीलिस्टिंग समझ लो यहाँ पे, ये ही वो रेगुलेशन जो एक व्यक्ति को परेशान कर सकती है। अगर ये आती है तो सिक्योरिटी लॉ आता है, बात खत्म, आती है सिक्योरिटी लॉ आता है, बाकी कोई भी रेगुलेशन परेशान नहीं कर सकती। So we'll stop here for this session. Thank you so much for your patience. Yeah bye bye. Yes yes yes, thank you so much, thank you so much people.